तो हेलो गुड मॉर्निंग ट्वेल्व, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सभी को अच्छे होंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि हम लोग पहले अध्याय ऑलरेडी पढ़ चुके हैं लोग, आज है दूसरा अध्याय, ये सातवें क्लास का है और बिहार बोर्ड का है, ठीक है। इससे पहले हम लोग सिक्स क्लास का हमारी दुनिया यानी geography का टोटल वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूँ। जो बच्चे नहीं देखे होंगे सिक्स क्लास का अगर पढ़ना चाहते होंगे तो पढ़ सकते हैं। हम लोग जैसे कि वादा किए थे लोग कि सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक सबका आएगा, उसी के संदर्भ में हम लोग छठे क्लास कंप्लीट कर चुके लोग। सातवें का पहला चैप्टर हो चुका है, दूसरा चैप्टर आज हम लोग इसको कंप्लीट करने वाले हैं लोग। और मैंने पहले ही बोल चुका हूं कि जैसे ही एक क्लास कंप्लीट होगा यानी सिक्स क्लास जैसे कंप्लीट हो गया, उसका अब एमसीक्यू क्वेश्चन अब आएगा। अब आज से उस छठे क्लास का चैप्टर वाइज एमसीक्यू क्वेश्चन मैं आप लोगों को बनवाऊंगा। देखो चैप्टर मैं जब पढ़ाता हूं तो लास्ट में अभ्यास का क्वेश्चन पूरा डिटेल में मैं समझा देता हूँ। इसके अलावा दस पंद्रह बीस पचास बहुत सारे चैप्टर में तो पचास पचास किसी किसी में अस्सी अस्सी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकते हैं। तो जिसमें जितने भी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव बन सकते हैं, एक्स्ट्रा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि बहुत सारे एग्जामों में आ चुके हैं, प्रीवियस ईयर एग्जामों में आ चुके हो, वो सारे क्वेश्चन को हम लोग डील करेंगे लोग। तो आज से छठे क्लास का geography का क्वेश्चन आंसर शुरू हो जाएगा एमसीक्यू, और सब्जेक्टिव यानी थ्योरी क्लास कंप्लीट हो चुका है, आप नहीं देखेंगे तो जाकर वीडियो देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं लोग दूसरे चैप्टर, ये सातवें क्लास का है, नाम है इसका क्या, चट्टान एवं खनिज, ठीक है। क्या नाम है ये? तो चट्टान एवं खनिज, यानी चट्टानों के बारे में जानेंगे और खनिज के बारे में जानेंगे। दो चीज़ें, पहला बात कि चट्टान किसे कहते हैं आप लोगों को पता होना चाहिए, खनिज किसे कहते हैं ये कई बार मैं बता चुका हूँ। धरती के नीचे से खनन करके कुछ भी निकाला जाता है, खनन मतलब कोड़ खाब के, है ना, धरती के नीचे से खनन करके कोई भी चीज़ निकाला जाता है उसको हम लोग बोलते हैं खनिज, ठीक है। और चट्टान तो पठार वगैरह है ना, चट्टान तो मालूम है, पत्थर है कि नहीं। आगे चलते हैं, आगे इसमें समझते हैं क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। यहाँ देखेंगे तो यहाँ लिखा हुआ है मुख्यतः तीन प्रकार के चट्टान होती है। कितने प्रकार के भैया? तो तीन प्रकार का चट्टान होते हैं। कितने प्रकार के? तो थ्री टाइप ऑफ, है ना, ये चट्टान जो होते हैं थ्री टाइप के होते हैं। पहला कौन सा? आग्नेय, दूसरा अवसादी, तीसरा रूपांतरित, ठीक है। अगर आपको क्लियर रूप से नहीं दिख रहा होगा क्योंकि ये थोड़ा पीडीएफ जो है, है ना, इसमें बोर्ड की तरफ से पीडीएफ को थोड़ा सा ब्लर करके डाला गया है, कुछ चीज़ें ब्लर हो गई है, ठीक है। तो मैं उसको बता दूंगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सारी चीज़ क्लियर रूप से आपको समझ आ जाएगा। तो चट्टान कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। पहला अवसादी, दूसरा पहला आग्नेय, अवसादी और रूपांतरित। आग्नेय, अवसादी और रूपांतरित। अब तीनों के बारे में एक एक करके समझेंगे लोग कि तीनों का मतलब क्या होता है, ठीक है। पहला लिखा है आग्नेय चट्टान। क्या लिखा है यहाँ पर? आग्नेय चट्टान। क्या लिखा है? आग्नेय चट्टान। अब आग्नेय चट्टान किसे कहते हैं? सिंपल समझो, जब ये ये हो गया हम लोग का ज्वालामुखी, क्या हो गया ये? ये ज्वालामुखी, ठीक है। अब इस ज्वालामुखी के अंदर से जब निकलता है, क्या निकलता है? मान चलिए इसमें से निकल रहा है आग, आग, इसी को आग को बोलते हैं लोग मैग्मा। क्या बोलते हैं लोग? मैग्मा। ये मैग्मा जब बाहर निकलता है तो बाहर निकल के ऐसे गिर के जमा हो जाता है। क्या होता है? जमा हो जाता है। जमा होने के बाद बाहर की तापमान होता है, ये ज्वालामुखी की अपेक्षा बाहर के तापमान कम होता है, यानी ज्वालामुखी का तापमान तो बहुत ज़्यादा हो गया, बाहर का तापमान जो होता है कम होता है, जिसके कारण ये जम के सूख जाता है, सूख के काले कलर का बन जाता है। किस कलर का बन जाएगा? सूख के काले कलर का बन जाएगा। ये सूख के यहाँ पूरे काले कलर का ऐसे जमा हो जाएगा, ठीक है, है ना। अब ये काले कलर का जो सूख के जमा हो रहा है इसको बोलते हैं हम लोग लावा, है ना। क्या बोलते हैं भैया? तो लावा बोलते हैं, ठीक है। ये हो गया लावा, और यही सूख के बाद में चट्टान बन जाता है। इसी चट्टान को बोला जाता है आग्नेय चट्टान। क्या बोलेंगे लोग? आग्नेय चट्टान बोलेंगे। समझ आ गया? आग्नेय चट्टान किसे कहेंगे?
तो ज्वालामुखी से जब मैग्मा बाहर निकलता है, बाहर निकलने के बाद वो लावा के रूप में बदल जाता है, यानी सूख के लावा बन गया, और वही कुछ दिनों के बाद एक चट्टान बन जाता है। क्या बनता है? वैसे चट्टान को हम लोग अग्नेय चट्टान कहते हैं। समझ आ गया? आया कि नहीं समझ आया? अब अग्नेय चट्टान के उदाहरण में याद रखिएगा बेसाल्ट एवं एब्सीडियन, ठीक है, ऑब्सीडियन एवं बेसाल्ट, ये दो चट्टान जो है ये क्या है, अग्नेय चट्टान के उदाहरण है। अग्नेय चट्टान में कोई दिक्कत नहीं। अब आते हैं लोग अवसादी चट्टान। अवसादी चट्टान किसे कहते हैं? ये चट्टान दो अवस्थाओं में पाई जाती है। ये चट्टान क्या होते हैं, दो अवस्थाओं में बनती है, पहला पानी के अंदर और दूसरा पानी के बाहर। अब ये क्या है, है ना, अवसादी चट्टान क्या होता है? सिंपल समझो, अवसाद मतलब होता है कि कचरा। अवसाद मतलब क्या होता है? कचरा कहने का मतलब क्या है? अवसाद मतलब क्या होता है कि जब वही चट्टान जो बोल रहे थे, जो चट्टान जो था, कौन सा चट्टान था, जो चट्टान हम लोग का अग्नेय जो चट्टान था, यानी मान के चलो ये वाला चट्टान जो था अग्नेय चट्टान था, ठीक है। अब ये अग्नेय चट्टान किसी भी कारण के वजह से, बारिश से, पानी से, भूकंप से, नदी से ये टूट गया, टूट टूट के, टूट टूट के बच के, है ना, पूरा ये टूट गया, खत्म हो गया, या और भी बहुत सारे चीज़ यहाँ पर आके जमा हो गया, यहाँ पर आके जमा हो गया। जमा होने के बाद, यानी अवसादों के जमा होने के बाद, अब अवसाद कहाँ से आएगा? नदियों द्वारा आएगा, भूकंप से अवसाद आएगा, ठीक है, किसी भी कारण से अवसाद जमा होकर एक नया चट्टान बन गया। क्या बन गया भैया? अवसाद से एक नया चट्टान बन गया, ठीक है, उस चट्टान को बोलेंगे अवसादी चट्टान। क्या बोलेंगे? अवसादी चट्टान। अब ये दो तरह का होता है, एक पानी के अंदर ही जमा हो जाता है और एक पानी के बाहर होता है, ठीक है, दो तरह के अवसादी चट्टान होते हैं। अवसादी चट्टान को उदाहरण दिया है बालू पत्थर और सेल, ठीक है, बालू पत्थर और सेल अवसादी चट्टान का उदाहरण है, याद रखिएगा, ठीक है। अब आते हैं रूपांतरित चट्टान। अब ये रूपांतरित चट्टान किसे कहते हैं? अवसादी अग्नेय ही रूपांतरित हो जाता है। कैसे? देखो, ये अवसादी हो या पहला जो था अग्नेय हो, ठीक है, ये दोनों चट्टान, दोनों चट्टान कई हजारों वर्षों के बाद अपना रूप बदल दिया। रूप कैसे बदल देगा? माने चलो कि तापमान से, दबाव से, बारिश हो रहा होगा, घाम मतलब धूप भयानक पड़ रहा होगा, तो चट्टान सूख गया होगा, फिर बारिश हुआ तो भींगा, भूकंप आया तो टूट गया, है ना, तो बहुत सारे कारणों से वो चट्टान धीरे धीरे रूप बदल देता है, है ना, रूप बदल देता है। अब सिंपल समझो, चूना पत्थर जो होता है ना, चूना पत्थर, चूना पत्थर, चूना पत्थर जानता है सब, वही खैनी चूना वाला जो होता है चूना पत्थर, ये हजारों वर्षों के बाद यही संगमरमर बदल देता है। संगमरमर जानते हो किसे कहते हैं? आगरा का जो ताजमहल जो बना है वो संगमरमर, पूरा संगमरमर से ही बना, व्हाइट जो टाइल की तरह रहता है, समझ ना। तो संग यही चूना पत्थर की क्या बनता बाद में संगमरमर बन जाता है, समझ रहे ना कितना मतलब। तो चूना पत्थर अभी हम लोग पढ़े लोग क्या है, अवसादी है, और बाद में चूना पत्थर बदल जाता है किसमें, संगमरमर में। संगमरमर, अब संगमरमर में बदल गया तो वही क्या कहलाएगा, रूपांतरित चट्टान। क्या कहलाएगा, रूपांतरित चट्टान। यानी रूपांतरित चट्टान कोई नया चट्टान नहीं है, रूपांतरित चट्टान वही अग्नेय अवसादी ही हजारों वर्षों बाद अपना रूप बदल लेता है, तो उसको हम लोग रूपांतरित चट्टान कहते हैं। समझ आ गया?
तीनों चट्टान के बारे में समझ गए। अब यहाँ देखो अपरदन लिखा, जो बोले हैं अपरदन वाला चीज, वैसी प्रक्रिया जिसके कारण चट्टानों की प्रत्येक काट छाट होती है। अपरदन मतलब सिंपल समझो कि बर्बादी। जब लिखा होगा भू अपरदन यानी भूमि की बर्बादी, जब लिखा होगा चट्टान का अपरदन यानी चट्टान की बर्बादी, पर्वत का अपरदन पर्वत की बर्बादी, समझ रहे ना, नदी अपरदन यानी हिम अपरदन तो हिम नदी की बर्बादी। तो जो चीजें लिखा होगा अपरदन जैसे भी वर्ड आ जाएगा समझ जाना है बर्बादी। अब बर्बाद कैसे होगा? टूटेगा, कटेगा, छटेगा, बम से कोई उड़ा देगा या प्राकृतिक रूप से टूट जाएगा, भूकंप आ गया, बाढ़ आ गया, किसी भी कारण से अगर कोई चीज़ें बर्बाद हो रही है तो उसको अपरदन कहा जाता है। जैसे चट्टानों का अपरदन किस प्रकार से हो रहा है? काट छाट से चट्टानों का अपरदन हो जा रहा है, समझ रहे हैं ना। तो अपरदन का मतलब समझाने की यहाँ पर कोशिश किया है, तो अपरदन का मतलब आप लोग समझ गए हो। अब यहाँ एक वर्ड लिखा है रत्न गर्भा। रत्न गर्भ मतलब पहले मतलब कि रत्न मतलब क्या होता है? रत्न मतलब होता है हीरा मोती जवाहरात, मतलब बहुत सारा बहुमूल्य चीजें। और गर्भ मतलब क्या होता है? गर्भ, गर्भ मतलब होता है धरती के भीतर, ये गर्भ मतलब आप समझ ही रहे हैं, ठीक है ना। तो धरती के अंदर, ये मान चलो धरती, धरती के अंदर में बहुत सारी चीज़ें, बहुमूल्य चीज़ें मिलती है, यानी बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें मिलती है। जब खनिज निकाला जाता है तो उसके अंदर से सोना निकलता है, लोहा निकलता है, एल्युमिनियम निकलता है, ढेर सारी चीज़ें मिलती है। इसीलिए पृथ्वी के अंदर वाले भाग को उसको कहा जाता है रत्न गर्भ, यानी पृथ्वी के गर्भ को रत्न गर्भा कहते हैं, क्योंकि बहुत सारा रत्न मिलता है, ठीक है। अब आते हैं यहाँ खनिज के प्रकार लिखा है, खनिजों का वर्गीकरण किया है। ध्यान से देखोगे तो खनिज दो भाग में बटा, एक तो धात्विक, दूसरा अधात्विक। धात्विक मतलब होता है धातु। अब ये धातु क्या होता है? धातु सिंपल समझो कि धातु को, धातु में करंट आ जाता है, यानी धातु में अगर तार सटाएंगे और लाइन में लगा हुआ, बोर्ड में लगा हुआ है तो उसमें करंट आ जाएगा। जैसे सिंपल समझो लोहा क्या है, लोहा में करंट आता है कि नहीं? लोहा धातु हो गया। लकड़ी में करंट आता है? नहीं आता है, वो अधातु हो गया। तो जब खनज करके, खनन मतलब कोड़ खाब के, यानी खनन करके, कोड़ खाबने का मतलब क्या होता है कि ऐसे नहीं कि हाथ से कोड़ के, कोड़ने का मतलब हो गया कि बड़े बड़े मशीनों से धरती के नीचे से निकाला जाता है खनिजों को, ठीक है। जब खनिज को धरती से नीचे निकाला जा रहा है तो उसमें बहुत सारी चीज़ें मिल सकती है। हो सकता है कि आ, उसमें धातु मिल सके, हो सकता है कि अधातु मिल सके। तो दो तरह की चीज़ें मिलेगी, या तो धातु या तो अधातु। तो धातु मिलेगा सर तो उसको धात्विक खनिज बोलेंगे, अधातु मिलेगा तो उसको अधात्विक खनिज बोलेंगे, ठीक है, समझ रहे हैं ना। अब जो धातु मिलेगा उसको धात्विक खनिज कहेंगे। उस धात्विक को भी दो भागों में बांट दिया, एक बांट दिया लौह और दूसरा कर दिया अलौह। अब लौह अलौह मतलब क्या है? जिसमें लोहा की मात्रा पाई जाए ना उसको बोलेंगे लौह। अब किसमें लोहा की मात्रा पाया जाता है? तो वो है लोहा, निकेल, मैंगनीज, कोबाल्ट, टंगस्टन, इन सब चीज़ों में लोहा की मात्रा पाई जाती है। और अलौह में कौन सा है? तो सीसा, जस्ता, सोना, चांदी, टीन, तांबा। टीन और तांबा मोस्टली बच्चा सब कंफ्यूज आ जाता है लोग, टीन और तांबा में भी लोहा के अंश पाया जाता है, ऐसा नहीं है। टीन और तांबा में लोहा का अंश नहीं पाया जाता, ये अलौह है। यही क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है, निम्न में से कौन सा अलौह धात्विक खनिज है? देखो पहला तो अलौह, उसके बाद से धात्विक खनिज, ठीक है। अलौह धात्विक खनिज कौन सा है? तो टीन, तांबा, चांदी, सोना, जस्ता, सीसा, ठीक है। अब आते हैं अधात्विक के बारे में।
अधात्विक को भी दो भागों में बांट दिया, एक तो कार्बनिक, दूसरा अकार्बनिक। जिसमें कार्बन होगा उसको कार्बनिक और जिसमें कार्बन नहीं होगा उसको अकार्बनिक बोलेंगे, ठीक है। तो कोयला और पेट्रोलियम पदार्थ, यानी पेट्रोलियम पदार्थ कौन सा हो जाएगा? डीजल, पेट्रोल, केरोसिन तेल, ये सारी चीजें क्या है? कार्बनिक है, कार्बनिक अधात्विक है, ठीक है। और एक और अकार्बनिक कौन सा हो जाएगा? अभ्रक और ग्रेफाइट। अभ्रक और ग्रेफाइट क्या हो जाएगा? अकार्बनिक हो जाएगा, समझ रहे ना। तो खनिज का वर्गीकरण समझ आ गया होगा, नहीं समझे होंगे तो वीडियो को पॉज कीजिएगा और फिर इसको पूरा डिटेल में देख लीजिएगा और इसको कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत बेहतर तरीका से समझ आ जाएगा, समझ रहे ना। तो ये समझ आ गया। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन आंसर पर। चट्टान समझ आ गया। चट्टान कितने प्रकार का था? तीन प्रकार का था। पहला था अग्नेय, दूसरा था अवसादी और तीसरा था रूपांतरित। अग्नेय यानी आगी से बना, आगी मतलब ज्वालामुखी का मैग्मा निकला, बाद में लावा बन गया, वही लावा अग्नेय चट्टान कहलाने लगा। अवसादी किसे बोले? अवसाद के रूप में बहुत सारे कचरे आके जमा हो गए। कचरा का मतलब क्या कि वहाँ पर ढेर सारा चट्टान आके जमा हो गया, नदी द्वारा, हवा द्वारा, लाला के वहाँ पर बहुत ढेर सारे चट्टान पत्थर वगैरह जमा हो गया, वो बाद में वही अवसादी चट्टान कहा, कहा जाने लगा। रूपांतरित किसे कहे? अग्नेय अवसादी ही, यही दोनों चट्टान ही बाद में अपना रूप बदल लिया, हजारों वर्षों के बाद रूप बदल लिया, तो इसको बोलेंगे रूपांतरित चट्टान है, ठीक है। तीनों चट्टान समझ आ गया है कि नहीं है। अब खनिज बताया था कि धरती के नीचे से जो भी चीज़ें निकलती है उसको खनिज कहा जाता है, ठीक है। खनिज बोला दो प्रकार के, एक धात्विक, दूसरा अधात्विक। धात्विक जो खनिज था उसमें धातु की मात्रा थी, अधात्विक खनिज में धातु की मात्रा नहीं थी। अब धात्विक को भी दो भागों में बांट दिया, लौ और अलौह, यानी जो नाम लोहा हो लौ, जो नाम लोहा नहीं हो वो अलौह। और अधात्विक को भी दो भागों में बांटा, कार्बनिक और अकार्बनिक। कार्बनिक यानी कार्बन जिसमें हो, अकार्बनिक जिसमें कार्बन नहीं हो, है कि नहीं। ये सारे चीज़ें आप डिटेल में समझ गए होंगे। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन आंसर पर। पहला क्वेश्चन लिखा, इनमें से इन, इनमें रूपांतरित चट्टान कौन सा है? तो इनमें रूपांतरित चट्टान कौन, यानी रूप जो बदल लिया वो है संगमरमर। बेसाल्ट किस प्रकार के चट्टान, तो अभी पढ़े लो ऊपर बेसाल्ट वाले जो था वो अग्नेय चट्टान था, ठीक है, है कि नहीं। अब तीसरा नंबर क्वेश्चन आते हैं, चट्टानों के रूपांतरण में किसका योगदान होता है, मतलब चट्टान का रूप कैसे बदल जाता था, तापमान के कारण, दबाव के कारण, और इनमें से यहाँ सभी होना चाहिए डी अवसर, है ना। तापमान, दबाव और रासायनिक द्रव्य, मतलब बहुत सारी क्रियाओं के ताप और दाब के कारण ये क्या होता है, है ना, अपना रूप बदल लेता है, कौन, चट्टान वगैरह, ठीक है। अब आते हैं फिल इन द ब्लैंक्स पर। जो चट्टान ज्वालामुखी से निकले लावा से ठंडा होने से बनती है, अब ये लावा जो ठंडा होकर बनती है उसे क्या बोलते हैं, अग्नेय। अभी पढ़े लावा जो बनेगा अग्नेय चट्टान। जिन चट्टानों की परत परत पाई जाती है उन्हें अवसादी कहा जाता है। अब परत दर परत कैसे, मतलब कि वहाँ पर अवसाद जमा होते गया, जमा होते गया, पहला था फिर उसके ऊपर एक और आकर अवसाद जमा, फिर जमा, उसको बोलेंगे अवसादी चट्टान। क्या बोलेंगे, अवसादी, ठीक है। ज्वालामुखी से निकले गर्म पदार्थ को, अब ज्वालामुखी से जो पदार्थ निकलता है गर्म, उसको क्या बोलते हैं, मैग्मा बोलते हैं। ऊपर पढ़ाए आप लोग को मैग्मा बोलते हैं, ठीक है। अत्यधिक ताप एवं दाब के कारण क्या होता है, चट्टाने के अपना रूप बदल लेता है। समझ आ गया होगा। अब आते हैं मिलान करने पर, है ना। संगमरमर देखते हैं तो कौन सा जगह संगमरमर हो जाएगा, ये रूपांतरित चट्टान अभी पढ़े हैं लोग, है कि नहीं है। अभी उसके बाद सेना नमक जो हो जाएगा ये अवसादी हो जाएगा। ग्रेनाइट कौन सा हो जाएगा, ये अग्नेय चट्टान हो जाएगा, है कि नहीं है। तीनों आप समझ गए होंगे आशा कर रहे हैं।
अब ये हो गया क्वेश्चन आंसर। अब इस क्वेश्चन आंसर को आप लोग डिटेल से समझ लीजिएगा, ठीक है। अगर इसमें कोई दिक्कत होगा तो एक बार जरूर पूछिएगा। जैसे चट्टान किसे कहते हैं आप लिख लीजिएगा, चट्टानों का रूपांतरण कैसे होता है, औषधि चट्टान, उसके बाद से पत्थर, पत्थर का उपयोग कहाँ कहाँ होता है, छत का ढलाई में कौन सा पत्थर का उपयोग होता है, इस सारे चीज़ों को एक एक करके डिटेल में समझ के लिख लीजिएगा। ऊपर जितना भी पढ़ाया हूँ तो उम्मीद कर रहा हूँ सब चीज़ क्वेश्चन बन जाएगा। नहीं बनेगा तो हमसे हमारे पास कमेंट कीजिएगा कि ये नहीं बन रहा है, है ना, तो मैं उसको भी बता दूंगा, ठीक है, उसको भी बनवा दूंगा, एक एक क्वेश्चन को बनवा दूंगा, ठीक है, वरना अब आपके लिए होमवर्क क्या रहेगा, यहाँ लिखा हुआ है कि रोहतासगढ़ का किला, लाल किला, पत्थर की मस्जिद पटना, विष्णुपद मंदिर, आगरा किला, कुतुब मीनार के कुतुब मीनार और विशाल बुद्ध मूर्ति मंदिर जो है, इसको क्वेश्चन बोल रहा है क्या, पता करके आ, करके लिखिए कि निम्न भवन किन किन पत्थरों से बना हुआ है, ठीक है, समझ रहे ना। तो इसको सारे का कौन कौन सा पत्थर से मिलकर बना हुआ है, इसको आपको कॉपी में नोट डाउन करके आपको कमेंट करके कॉपी में भी नोट डाउन करना है ना, और कमेंट करके बताना है कि कौन सा, जैसे इसमें आप बताइए कि लाल किला जो है कौन सा पत्थर से बना हुआ है, कुतुब मीनार कौन सा पत्थर से बना हुआ, आगरा किला कौन से पत्थर से बना हुआ है, ठीक है। और बिहार के जो बच्चे होंगे, बिहार का अगर एग्जाम देना चाहते हैं तो आपको पत्थर की मस्जिद आपको याद रहना चाहिए कि किस पत्थर का बना हुआ है, विष्णुपद मंदिर भी पता रहना चाहिए गया में जो है ये मंदिर किस पत्थर से बना हुआ है, ठीक है, किस चट्टान से बना हुआ है, कौन से पत्थरों से ये बना हुआ है, तो आपको कमेंट करके भी बताना है और अपने कॉपी में नोट डाउन कर लेना, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि ये क्लास आपको बेहतर लगा होगा और इसी तरह आप तीसरा क्लास भी आएगा, तीसरे अध्याय का, चौथे अध्याय का, प्रत्येक अध्याय आते रहेगा, है ना। कंटिन्यू दो से तीन अध्याय में डालने की कोशिश करता हूँ। अगर आप नए बच्चे होंगे तो हमारे चैनल से जुड़ जाइएगा और वीडियो बेहतर लग रहा होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास शेयर करते रहिए, है ना। तो उम्मीद करते हैं क्लास बढ़िया लगा होगा। फिर किसी दूसरे क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।